Welcome to ETERNAL STUDY। आज है 11 सितंबर 2020 और 11 सितंबर 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें और वीडियो के एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होगा। साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टाग्राम का भी लिंक होगा, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि इंस्टाग्राम पे हम डेली स्टैटिक और Current Affairs के क्विज पोस्ट करते हैं, जैसे में हमें समय मिलता है तो आपका रिवीजन होता रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। कल का क्वेश्चन है, recently who has been appointed as the first female administrator of the Canadian Space Agency. Canadian Space Agency की पहली महिला फीमेल महिला एडमिनिस्ट्रेटर किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है लिसा कैम्पबेल। लिसा कैम्पबेल इनको कैनेडियन स्पेस एजेंसी का अब तक के इतिहास में पहली बार कैनेडियन स्पेस एजेंसी में पहली बार महिला एडमिनिस्ट्रेटर को नियुक्त किया गया है। वे कौन है? तो लिसा कैम्पबेल। अदर ऑप्शन को अगर हम डील करें तो ये है ऑप्शन बी आप देख रहे हैं क्लेरी कोनोर। ये कौन है? तो इनको एमसीसी का यानी कि मेरी वोलोर क्रिकेट कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है। ये भी अब तक के इतिहास में एमसीसी यानी कि मेरी वोलोर क्रिकेट काउंसिल के अब तक के इतिहास में पहली बार महिला अध्यक्ष बनी है, 238 साल में पहली बार। यह है ऑप्शन सी क्रिस्टीना कोच और option D Jessica Meir. Space में ये दोनों महिला एक साथ जो जोड़ी होती है, जोड़ी के कैटेगरी में पहली बार इन्होंने विश्व में पहली बार स्पेस में इन लोगों ने वॉक किया था एक साथ जोड़ी। ये इंपॉर्टेंट है, पहली वुमेन नहीं पहली जोड़ी। और ये जो है क्रिस्टीना कोच अंतरिक्ष में सबसे ज़्यादा दिन तक रहने का इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है। महिला जो है विश्व में पहली बार अंतरिक्ष में सबसे ज़्यादा दिन तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है क्रिस्टीना कोच ने। कितने दिन तक? तो 288 दिन तक। ये नासा के साइंटिस्ट हैं। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अब देख लेते हैं किन किन लोगों ने इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया था। नाम है विनय रंजन तिवारी, राजदंता, प्रशांत कोरे, वर्जी नागर, जया मिश्रा, प्रीति यादव, संजय कुमार मिश्रा और प्रिंस कुमार। इन सभी लोगों ने इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया था। चलिए आज के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, when has the international day to protect education from attack celebrated recently. हाल में international day to protect education from attack कब मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी 9 सितंबर, यानी कि नाइन्थ ऑफ सितंबर। अच्छा, ये जो है international day to protect education from attack, ये 2020 में पहली बार मनाया गया है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट बन जाता है। अच्छा, ये आप समझ रहे होंगे कि ये अटैक, तो ये कोई, ये अटैक जो है छात्र जो होते हैं जिस प्रकार के भी बाधाएँ हो, सोशल हो, इकोनॉमिक हो, या फिर जैसे कि आजकल ज़्यादा इंटरनेट या फिर सोशल वेबसाइट से बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है, तो इन सभी से बच्चों को अवगत कराने के लिए कि आपको इन इन चीज़ों से क्या-क्या हानियाँ हैं, आप कितना हैमर कर रहे हो अपने एजुकेशन को इन सब चीज़ों से, उसको जागरूक करने के लिए बच्चों के प्रति ये international day to protect education from attack शुरू किया गया है। 9 सितंबर को पहली बार मनाया गया है 2020 में। अदर ऑप्शन को अगर हम डील करें तो 2 सितंबर को मैंने बताया था वर्ल्ड कोकोनट डे, और 5 सितंबर को कौन सा मनाया गया था दिन, तो international charity day, Mother Teresa के जन्मदिन पे मनाया जाता था 5 सितंबर इंटरनेशनल चैरिटी डे। 8 सितंबर को कौन मनाया जाता था दिन, वर्ल्ड लिटरेसी डे। अच्छा, 5 सितंबर को एक और इम्पोर्टेंट डेट था, क्या, national teachers day. National teachers day वो भी 5 सितंबर को मनाया जाता था। अगर इंटरनेशनल टीचर्स डे की बात करें तो 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब ये तो 9 सितंबर को हो गया international day to protect education from attack. अच्छा, ये जो है ये मनाता कौन है, तो ये मनाता है यूनाइटेड नेशन। चलते हैं अगला क्वेश्चन पे, question number second, which country became the fourth in the world to produce hypersonic technology demonstration vehicles. हाल में हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी निर्देशक यान तैयार करने वाला दुनिया का चौथा देश कौन बना? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option D India. Option D है इंडिया। हाल में हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी भारत ने हाल में हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी निर्देशक यान तैयार करने वाला दुनिया का चौथा देश बना है। अच्छा, चौथा देश तो भारत बना है, पहला कौन था? तो पहला था अमेरिका, दूसरा है चाइना, तीसरा है रशिया, अब चौथा है भारत। अच्छा, ये जो है हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी निर्देशक यान, इसको किसने डेवलप किया है? तो इसको डेवलप किया है डीआरडीओ ने। तो इंपॉर्टेंट बन जाता है डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या है? डीआरडीओ का फुल फॉर्म है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1958 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो भारत के कैपिटल न्यू दिल्ली में है। और इसके बाद वर्तमान में हेड कौन है, यानी कि डायरेक्टर बोले, प्रेसिडेंट बोले या हेड बोले या फिर एडमिनिस्ट्रेटर बोले, बात एक ही है, वो है जी सतीश रेड्डी। अच्छा, जी सतीश रेड्डी से इम्पोर्टेंट ये बन जाता है कि कुछ समय पहले इनका कार्यकाल जो है 2 साल तक बढ़ा दिया गया है जी सतीश रेड्डी का। अच्छा, इसका मोटो क्या है? ये हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी निर्देशक यान तैयार करने के पीछे मोटो क्या है, पर्पस क्या है? तो जितने भी सिक्योरिटी पर्पस होते हैं भारत के या फिर किसी भी देश के बॉर्डर के सिक्योरिटी इशू जो जो भी होते हैं उन इशू को मजबूत करने के लिए, यानी कि सिक्योरिटी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए ये यान तैयार किया गया है, तैयार किया है डीआरडीओ ने। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है question number third, which state of India has launched its first integrated air ambulance service recently? हाल में भारत के किस राज्य ने अपना पहला इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी कर्नाटक। कर्नाटक ने पहला, अपना पहला इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस लॉन्च किया है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है कि साउथ इंडिया का ये पहला एयर एम्बुलेंस है जो इमरजेंसी मेडिकल सर्विस में यूज किया जाएगा। अच्छा, कुछ समय पहले मैंने बताया था केरला, केरला ने पहला अपना वाटर एम्बुलेंस शुरू किया था केरला के कोचिकोडे पोर्ट से। अब बात है कर्नाटक की, तो कर्नाटक का कैपिटल क्या है? तो कर्नाटक का कैपिटल है बेंगलुरु। अच्छा, बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। कर्नाटक में है हुबली, तो हुबली में बन रहा है विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म। और हुबली से ही इंपॉर्टेंट बात यह बन जाता है कि भारत का पहला मरीज जो प्लाज्मा थेरेपी से ठीक हुआ। अब बात है प्लाज्मा थेरेपी की, तो भारत का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया? तो वो नई दिल्ली में। इस चीज़, इस तरह अगर आप चीज़ों को कनेक्ट करके याद रखेंगे तो ज़्यादा आपको सुविधा होगी। इसलिए एक वर्ड है तो उससे रिलेटेड जितने भी आसपास के Current Affairs या फिर न्यूज़ बनते हैं उसको एक बार आप दिमाग में ही रिकॉल कर लीजिए, तभी लंबे समय तक कोई बात आपके दिमाग में टिक पाएगी। कर्नाटक का कैपिटल तो मैंने बता दिया बेंगलुरु। उसके वर्तमान में कर्नाटक के सीएम कौन है? तो कर्नाटक के वर्तमान में सीएम है बी एस येदियुरप्पा और गवर्नर है वजुभाई वाला। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number fourth, recently in which state will cruise start in river to promote tourism? हाल में किस राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए नदियों में क्रूज चलाने की शुरुआत की जाएगी? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी उड़ीसा। उड़ीसा के कुछ चुनिंदा नदियों में ये पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए क्रूज चलाने की शुरुआत की जाएगी। अब उड़ीसा से जितने रिसेंट में Current Affairs बनते हैं उनको एक बार आप देख लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट, यूनेस्को ने उड़ीसा के दो तटीय गांव को क्या किया, टी सुनामी रेडी घोषित किया। यानी कि दो तटीय गांव उड़ीसा के जो पहले से ही बाढ़ से, माफ़ कीजिएगा सुनामी से निपटने के लिए पहले से ही तैयार हैं, इसलिए यूनेस्को ने उनको टी सुनामी रेडी यानी कि सुनामी रेडी घोषित किया। उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक, तो नवीन पटनायक को एक अवार्ड दिया है पेटा ने, उसका नाम है हीरो टू एनिमल अवार्ड। क्यों दिया है? तो वहाँ के जो नवीन पटनायक सीएम है उड़ीसा के, उन्होंने लॉकडाउन में जितने भी जानवर थे उड़ीसा में, नेशनल पार्क हो या फिर जितने भी वन अभ्यारण्य में जितने जानवर हैं, तो उनके लिए अलग से एक फंड रिलीव किया था, किया था तो उनके चारे की व्यवस्था के लिए, तो इसलिए पेटा ने इनको हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया था। अच्छा, पिछले साल उड़ीसा का एक हल्दी है कंधमाल हल्दी, उसको जीआई टैग मिला था। उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप, उसका नाम चेंज कर कर रखा गया है, क्या रखा गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप।
उड़ीसा के सीएम कौन है? तो मैंने बताया नवीन पटनायक, और गवर्नर है गणेशी लाल। इसका कैपिटल है भुवनेश्वर। अगला क्वेश्चन है question number five, recently which country became the first in world to give paternity leave in private sector? हाल में निजी क्षेत्र के लिए पितृत्व अवकाश देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी यूएई। आपने सुना होगा मैटरनिटी लीव, लेकिन यह है पैटर्निटी लीव। तो पैटर्निटी लीव देने वाला यानी कि अवकाश देने वाला विश्व का पहला देश बना है यूएई। तो यूएई इसकी कैपिटल क्या है? तो इसकी कैपिटल है अबू धाबी और इसकी करेंसी है यूएई दिरहम। अच्छा, यूएई से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। पिछले साल अक्टूबर में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूएई गए थे तो उनको यूएई का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया था, उसका नाम है ऑर्डर ऑफ जायद या फिर जायद मेडल भी आप कह सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे पहले देश की बात हो रही है तो ये सभी जो ऑप्शन है अदर ऑप्शन, ये भी कुछ ना कुछ में पहले स्थान पे रहे हैं, तो इनको एक बार हम देख लेते हैं। लग्जमबर्ग पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला विश्व का पहला देश, ऑप्शन है लग्जमबर्ग। ब्रिटेन है, यहाँ पे विश्व का पहला देश बना है जहाँ पे क्लाइमेट इमरजेंसी लगी है, पिछले साल ही लगी है। Option C Bharat. Bharat टिड्डियों को कंट्रोल करने के लिए ड्रोन यूज करना विश्व का ड्रोन यूज करने वाला विश्व का पहला देश बना है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है question number six, who has organised world first solar technology summit? विश्व का पहला सोलर तकनीकी समिट किसने आयोजित किया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है option C A and B both. कौन कौन? तो आईएसए और फिक्की। अब बात कर लेते हैं आईएसए और फिक्की के बारे में। आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में। एक कंक्लेव हुआ था, उसका नाम क्या है? कोप 21, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। तो ये क्या है कोप 21? यह है यूनाइटेड नेशन का क्लाइमेट चेंज के पर्पज़ पे एक कॉन्फ्रेंस होता है। कहाँ पे हुआ था? तो पेरिस में हुआ था 2015 में। तो उसी कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना की गई थी और इसके जो अध्यक्ष हैं, अच्छा वो कौन है? सिपेंद्र त्रिपाठी। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का? इसका हेडक्वार्टर है हरियाणा के, इसका हेडक्वार्टर है हरियाणा के गुरुग्राम में। अब ये फिक्की, क्योंकि इंटरनेशनल सोलर अलायंस और फिक्की दोनों ने मिलकर विश्व का पहला सोलर तकनीकी समिट को आयोजन किया है, आयोजित किया है, तो फिक्की के बारे में भी जानना जरूरी बन जाता है। पहले इसके फुल फॉर्म जानिए, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो फिक्की का फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry. क्या है? Federation of Indian chambers of commerce and industry. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1986 में। अच्छा, फिक्की के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो संगीता रेड्डी हैं फिक्की के वर्तमान में अध्यक्ष।
अगला क्वेश्चन है question number seventh, according to recent survey what is the present mortality rate of India. हाल में किए गए सर्वे के अनुसार वर्तमान में भारत का मोर्टेलिटी रेट कितना रहा है? तो पहले जो था 3.4 मिलियन था, अब हो गया है 8.24 मिलियन। अगर वर्ल्ड वाइड अगर बात करें हम तो पहले था 5.2 मिलियन, अब है 12.5 यानी कि 12.5 मिलियन। वर्ल्ड वाइड 12.5 मिलियन और इंडिया का है 8.24 मिलियन। अच्छा, यूनाइटेड नेशन का एक स्पेशल ग्रुप है या ऑर्गेनाइजेशन बोले जो मोर्टेलिटी रेट पे सर्वे करता है, उसका नाम है United Nation International Agency Group for Child Mortality Estimation, short में बोले UNIGMI। अच्छा, इसको जारी कौन करता है? इस डाटा को जारी करता है यूनिसेफ। अच्छा, यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? तो उसका फुल फॉर्म है United Nation International Children's Educational Fund. इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 8, recently who became the first state in India to implement national education policy. हाल में राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, हिमाचल प्रदेश। अच्छा, कितने लोगों को कन्फ्यूजन होगा ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला? तो कुछ समय पहले एचआरडी मिनिस्ट्री जो था, यूनियन एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि Union Human Resource Development Ministry, उसका नाम चेंज कर कर रखा गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। ठीक है, तो उसको लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। लेकिन मध्य प्रदेश ये अभी कुछ समय पहले एनआरए कमेटी गठित की गई थी, वो क्या है, national recruitment agency, CET test कराने के लिए यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कराने के लिए। तो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के स्कोर के आधार पर सरकारी नौकरी देने वाला भारत का पहला राज्य बना था मध्य प्रदेश। लेकिन यह है राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य। तो ये दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं। अब यहाँ पे पहले राज्य की बात अगर हो रही है तो उत्तर प्रदेश यहाँ पे भारत का पहला हेल्थ एटीएम और मास्क एटीएम भी खोला गया था, तो इसलिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। अब बात है हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश का कैपिटल क्या है? तो हिमाचल प्रदेश का कैपिटल है शिमला। हिमाचल प्रदेश के सीएम है जयराम ठाकुर और गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 9, which Indian bank has launch the Magnum Children's Benefit Fund recently. हाल में किस भारतीय बैंक ने मैग्नम चिल्ड्रन बेनिफिट फंड को लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है एसबीआई। एसबीआई का एक सब्सिडरी कंपनी है एसबीआई म्यूचुअल फंड। क्या है? एसबीआई म्यूचुअल फंड, उसने इसको शुरू किया है। क्यों शुरू किया है? तो 5 से 18 वर्ष के उम्र तक जितने भी बच्चे हैं उनके इन्वेस्टमेंट प्लान की प्लानिंग करने के लिए ये शुरू किया गया है।
अब एसबीआई म्यूचुअल फंड ने शुरू किया है। एसबीआई का एक सब्सिडरी कंपनी है एसबीआई म्यूचुअल फंड, उसने शुरू किया है। तो एसबीआई म्यूचुअल फंड के वर्तमान में एमडी एंड सीईओ कौन है? तो विनय टोन्स। अच्छा, एसबीआई म्यूचुअल फंड उसका टैगलाइन क्या है? वो है अ पार्टनर फॉर लाइफ। तो कंफ्यूज नहीं होना है। एसबीआई, एसबीआई ने नहीं जारी किया है, एसबीआई का एक सब्सिडरी कंपनी है, किसने? एसबीआई म्यूचुअल फंड, उसने इसको शुरू किया है। क्या शुरू किया है? मैग्नम चिल्ड्रन बेनिफिट फंड। क्यों शुरू किया गया है? तो आठ, पाँच से अट्ठारह वर्ष के उम्र तक जितने भी बच्चे होते हैं उनके इन्वेस्टमेंट प्लान को प्लानिंग करने के लिए। अगला क्वेश्चन है question number tenth, who has been awarded with Indira Gandhi peace prize recently? हाल में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है डेविड एटनबरो। अच्छा, ये डेविड एटनबरो ये हैं कौन? तो सबसे पहले ये तो ब्रिटिश मूल के हैं नागरिक, ये जो है ब्रॉडकास्टर हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। तो इन्होंने बीसीसीआई के ये ब्रॉडकास्टर हैं। एक अर्थ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट्री जारी की थी, नाम है live planet a portion of earth. क्या है? Live planet a portion of earth. तो यही है डेविड एटनबरो, इनको मिला है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार। अच्छा, ये इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार ये क्यों दिया जाता है? तो ये दिया जाता है कोई भी संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, राष्ट्रीय संगठन हो या फिर रीजनल संगठन हो, या फिर कोई व्यक्ति जो कि विश्व में शांति प्रदर्शित करने के लिए या फिर शांति के क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करता है, उसके लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, तो ये इस साल का, अच्छा ये 2020 के लिए नहीं दिया गया है, ये 2019 के लिए दिया गया है डेविड एटनबरो को। 2020 का इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार अभी नहीं दिया गया है, 19 का बाकी था, इस साल रिलीज किया गया है, 8 सितंबर को ये दिया गया। अच्छा, इसमें जो कैश प्राइज होता है वो कितना होता है? तो इसमें है 25 लाख का नगद पुरस्कार। अच्छा, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार इसको किस वर्ष शुरू किया गया था? तो इसको शुरू किया गया था 1986 में। आपने सुना होगा एक नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज, तो नोबेल पीस प्राइज जो होता है वो नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से दिया जाता है, नॉर्वे के ओस्लो से दिया जाता है नोबेल पीस प्राइज। अब बाकी अदर को देखें, जैसे फिजिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाता है, वो दिया जाता है स्वीडन में, लेकिन नोबेल पीस प्राइज दिया जाता है नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। तो यही नोबेल पीस प्राइज 2020 के लिए नॉमिनेट किया गया है। यूएसए के प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनको नोबेल पीस प्राइज 2020 के लिए नॉमिनेट किया गया है, यानी कि नामित किया गया। अभी दिया नहीं गया है, नामित किया गया है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट ये भी बन जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number eleventh, who has been appointed as the brand ambassador of player sport recently? हाल में किसे प्लेयर पोर्ट का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, A and B both, यानी कि भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना। अच्छा, ये जो है भुवनेश्वर कुमार, ये भी क्रिकेट खिलाड़ी हैं, क्रिकेट से संबंध रखते हैं, और स्मृति मंधाना ये भी क्रिकेट से संबंध रखती हैं, दोनों अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं। इन दोनों को हाल में प्लेयर स्पोर्ट का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो ये क्या है प्लेयर स्पोर्ट? जैसे कि ड्रीम इलेवन, एक है डब्ल्यू टी एफ। दोनों क्या है? फैंटेसी गेम्स प्लेटफॉर्म है। तो डब्ल्यू पी एफ के ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए थे कुछ समय पहले सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर, लेकिन प्लेयर्स बोर्ड का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना को, यानी कि option D A and B both. अगला क्वेश्चन है question number twelfth, who has banned the advertisement of junk food in school recently? हाल में किसने स्कूल में जंक फूड के विज्ञानों पर विज्ञापनों पर प्रतिबंध लगाया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D F S S I. अब बात है एफ एस एस आई, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है food safety and standard authority of India. क्या है? Food safety and standard authority of India. इसकी स्थापना हुई थी 2011 में और इसका हेडक्वार्टर स्थित है न्यू दिल्ली में। और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष है या फिर चेयरपर्सन बोले वो कौन है? तो है रीता तेवतिया। ये जो है स्कूल में जंक फूड, तो जितने भी स्कूल से के आसपास 50 मीटर के रेडियस में जंक फूड से रिलेटेड विज्ञापन है उस पर प्रतिबंध लगाया गया, यानी कि स्कूल किससे पाँच स्कूल से जहाँ स्कूल स्थित होगा वहाँ से 50 मीटर के रेडियस में आप कोई भी जंक फूड का एडवर्टीजमेंट या विज्ञापन नहीं लगा सकते हैं, उस पर प्रतिबंध लगाया है F S S, F S S A I ने। अगला क्वेश्चन है question number 13, who has been appointed as the president of judicial service of Supreme Court of India recently? हाल में किसे सुप्रीम कोर्ट की कानूनी सेवा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option A R K Nariman. Nariyan नहीं है, नरीमन है, तो इसको आप ठीक कर लीजिएगा क्योंकि नाम अलग हो जाने पे क्वेश्चन भी अलग हो जाएंगे। तो आर के नरीमन को हाल में सुप्रीम कोर्ट का जो कानूनी सेवा समिति होता है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये कौन है? तो ये फॉर्मर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो आज के क्वेश्चन समाप्त होते हैं, चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। क्वेश्चन ऑफ द डे है recently who has been appointed as the president of All India Tennis Association. हाल में ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आपका ऑप्शन है राहुल देव, अनिल जैन, विजय केलकर और सुमंत आहूजा। जो भी राइट आंसर है आप कमेंट में जाइए, कमेंट कीजिए। साथ ही साथ ये भी आप बताते रहिए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करके जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सअप ग्रुप हैं आप उनमें शेयर कर दीजिए जैसे आपको समय मिले। अगर आपको ये वीडियो अच्छा ना लगे या फिर आप इससे फुली सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन डिसलाइक करने के बाद आप कमेंट में ये ज़रूर बताइए ऑथेंटिक रीज़न कि आपने क्यों डिसलाइक किया है, क्या कमी रह गई है, ताकि हम उसको जान पाएँ। जब तक जानेंगे नहीं सुधार नहीं कर पाएंगे। तो सुधार करने के लिए जानना जरूरी है कि क्या गल-, गलती है या फिर क्या कमी रह गई है, तो उसको हम ठीक कर पाएंगे। तो इसलिए आपका कमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। Thanks for watching.